Hello friends, welcome back to our YouTube channel. तो चलिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण tag words English Pedagogy का। तो tag words ये क्या होती है और इस ये कैसे आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकता है, वो सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में मैं बताऊंगा। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। Tag words क्या होते हैं? Tag words एक ऐसे वर्ड्स को बोलते हैं जिसको आप सिर्फ देखकर ही उस क्वेश्चन के आंसर सही लगा सकते हैं, या तो बहुत ज़्यादा चांसेस बनता है उस वर्ड्स को ही देखकर आप सही कहने का। Tag words का मतलब होता है हिंट वर्ड्स या की वर्ड्स। एक हिंट मिलती है हमको टैग वर्ड से कि हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, उसको हम की वर्ड्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इन वर्ड्स की सहायता से आप किसी भी क्वेश्चन को सही या गलत पहचान सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये सारे वर्ड्स, सारे वर्ड्स को जान लो। इसके साथ ही साथ ना इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको English के या English Pedagogy के ना टर्म्स है ना, English के टर्म्स या जो वर्डिंग्स है वो समझ में आएगा कि उन टर्म्स को, उन वर्ड्स को हिंदी में क्या बोलते हैं। क्योंकि जब तक आप उसकी हिंदी नहीं जानेंगे तो आपको वो क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा, और जब तक आप क्वेश्चन नहीं समझेंगे आपको आंसर सॉल्व करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। तो ये सारे वर्ड्स आपके लिए डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। वीडियो पूरा लास्ट तक जरूर देख लीजिए और ये सारे वर्ड्स को एक बार समझ लीजिए, tag words या आपके लिए English टर्म की वर्ड्स को। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए कुछ पॉजिटिव tag words या की वर्ड्स होते हैं, कुछ नेगेटिव की वर्ड्स होते हैं, तो दोनों को हम इस वीडियो में देखेंगे। चलो, तो हमारा पहला और इंपॉर्टेंट टैग वर्ड है जो पॉजिटिव टैग वर्ड हम बोलेंगे, है ना। सबसे पहले पॉजिटिव की बात करेंगे, ठीक है। देखिए प्रोवाइड क्रिएटेड अपॉर्चुनिटीज़, ये जो वर्ड है ये जब भी इस तरह के क्वेश्चन आती है तो बच्चों को ना अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना। जब भी अपॉर्चुनिटी वर्ड दिखे, अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी मीन्स क्या होती है, मौका। तो जब भी आपको किसी भी आंसर में ये वर्ड दिखे आप समझ जाइए कि वो ना सही ऑप्शन है, बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराया जाना चाहिए, है ना। तो इस तरह से इसको आपको पॉजिटिव सेंस में लेना है और उस उस वो वाले ऑप्शन को जहां अपॉर्चुनिटी हो वो गलत नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया पहला। दूसरा देखिए, सेकंड, चाइल्ड सेंटर्ड Learning या चाइल्ड सेंटर्ड class. जब भी आपको किसी भी क्वेश्चन के ऑप्शन में ना चाइल्ड सेंटर्ड वर्ड दिखे, बाल केंद्रित, तो आप ये समझ जाइएगा कि वो एक पॉजिटिव चीज़ है, वो गलत नहीं होगा वो वाला ऑप्शन, ठीक है। तो वो वाला ऑप्शन को आप सही में या पॉजिटिव वे में लेके चलेंगे। तीसरा है हमारा ड्रिल एंड प्रैक्टिस। क्या है drill and practice? Drill and practice का मतलब क्या होता है, अभ्यास। तो आप सबको पता है फ्रेंड्स, जो बच्चों को जब भी हम सिखाने की बात करते हैं तो ड्रिल एंड प्रैक्टिस पॉजिटिव होती है। ड्रिल एंड प्रैक्टिस हमेशा हमको करानी चाहिए, है ना। अभ्यास बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो ये वाले ऑप्शन में अगर ये वाले वर्ड्स जब भी आपको ऑप्शन में दिखे, आपको उसको पॉजिटिव में लेना है या उस ऑप्शन को सही लगाना है, है ना, सही रहेगा। सही कहने का मतलब क्या हो गया, जब भी अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो इसमें से कौन सा नहीं करना चाहिए, तो आपको इसको पॉजिटिव में लेना चाहिए क्योंकि ड्रिल अभ्यास करनी चाहिए। आगे देखिए हैबिट फॉर्मेशन, ठीक है, क्या है हैबिट फॉर्मेशन, आदत निर्माण। ये वाला जो वर्ड है या की वर्ड है वो भी पॉजिटिव में आता है, इसको हमेशा हमको ऑप्शन में पॉजिटिव में लेना चाहिए। हैबिट फॉर्मेशन मीन्स आदत निर्माण। इस वीडियो में ना आप English के टर्म्स को भी समझ, समझने वाले हैं, है ना, कि कौन कौन से वर्ड्स होते हैं और उनको हिंदी में हम क्या बोलेंगे। English के टर्म्स को आपको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप English Pedagogy की क्वेश्चन सॉल्व करना चाह रहे हैं सही सही तो, ठीक है। तो दो चीज़ें आप जानने वाले, English terms plus positive tag words. चलिए आगे चलेंगे।
Language is a resource, ये वाला भी जो वर्ड है है ना, या वर्ड्स है, उसको भी पॉजिटिव वे में आपको लेके चलना है। लैंग्वेज क्या है, एक तरह का रिसोर्स है बालकों के लिए, बच्चों के लिए, तो ये भी हमेशा पॉजिटिव रहता है। रियल लाइफ, रियल लाइफ, जब भी आपको ऑप्शन में रियल लाइफ सिचुएशन से जोड़कर ऐसा वाली बात दिखे, रियल लाइफ देखे, तो आपको ये समझना है कि वो पॉजिटिव रहेगा या वो वाला ऑप्शन आपका सही लगना है, उसको नेगेटिव में नहीं लेना है। रियल लाइफ मतलब बच्चों की जो पढ़ाई है उसको असल जीवन में जोड़कर हमको करानी चाहिए, है ना। तो ये भी एक अच्छा और इंपॉर्टेंट टैग वर्ड हो गया आपके लिए। अगला है seventh number, personal response questions. बच्चों को व्यक्तिगत रूप से एक टीचर को कंसंट्रेट करनी चाहिए सारे बच्चों के ऊपर, ठीक है। पर्सनल जो बच्चों की प्रॉब्लम्स है उनको शेयर करनी चाहिए, हर एक बच्चों को पर्सनली रिस्पॉन्स करनी चाहिए। तो ये वाला जो वर्ड है वो भी पॉजिटिव एक टैग वर्ड हो जाएगा। आठवां है इंगेज लर्नर्स, बच्चों को किसी भी चीज़ में इंगेज करके रखना। तो जब भी मैं बता दूं इंगेज, ये वर्ड आप देख रहे होंगे, इंगेज वर्ड जब भी आपको दिखे, इंगेज करना मतलब शामिल करना, है ना, तो वो वो वाला ऑप्शन हमेशा सही होगा या पॉजिटिव होगा। सही का मतलब पॉजिटिव में आएगा वो। अब क्वेश्चन को किस तरह से पूछा है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, कौन सा पॉजिटिव नहीं है बोलेगा तो पॉजिटिव नहीं है मैं नॉट, और कौन सा पॉजिटिव है बोलेगा, है ना। तो क्वेश्चन के तरीके देखकर आप समझ जाएंगे। तो ये अगला देखिए मोटिवेट द स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टैग वर्ड है। हमेशा मोटिवेट, जब भी मोटिवेट वाला शब्द है बच्चों को क्या करना है, मोटिवेट या अभिप्रेरित करना है, अभिप्रेरणा, तो वो वाला ऑप्शन हमेशा पॉजिटिव रहता है, ठीक है। तो उस ऑप्शन के हिसाब से आप अपना ऑप्शन सही या गलत लगा सकते हैं। मोटिवेट करना मीन्स अभिप्रेरित करना किसी बच्चों को, ठीक है। दसवां हमारा टैग वर्ड है positive, use different approach. Different, जब भी आपको किसी भी ऑप्शन में डिफरेंट अप्रोच दिखे, है ना, अलग तरीका अपनाना, अलग अलग तरीका अपना, तरीकों से बच्चों को सिखाना, तो डिफरेंट अप्रोच दिखे तो याद रखिएगा वो पॉजिटिव है। हमेशा डिफरेंट अप्रोच वाले ऑप्शन सही होते हैं, ठीक है। बच्चों को सिखाने के लिए डिफरेंट अप्रोच अपनाओ। तो इस तरह से ये दस हमने देखा पॉजिटिव tag words, जिसको देखते ही आप उसको सही आंसर कर सकते हैं। अब हम देखेंगे नेगेटिव tag words, जिसको देखते ही आपको ये समझ जाना है कि ऑप्शन में नहीं आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। तो पहला है रोट मेमोराइजेशन। कैसा memorisation? Rote memorisation. Rote memorisation का मतलब होता है रटन प्रणाली, है ना, रटन। तो जहां भी रोट मेमोराइजेशन वाला ऑप्शन आपको दिखे तो आपको ये मानना मान के चलना है कि वो नेगेटिव ऑप्शन में है या वो ऑप्शन में नहीं आएगा। या अगर नेगेटिव पूछेगा कौन सा इसमें नहीं करना चाहिए करके पूछेगा तो ये आपका आ जाएगा, फिर रोट मेमोराइजेशन नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से रोट मेमोराइजेशन, है ना, रोट मेमोराइजेशन मतलब क्या होगा, रटना, रटना, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन, जहां भी आपको ना स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट ये वाला शब्द दिखे आपके ऑप्शन में, तो स्ट्रिक्ट मतलब कठोर, ऐसा कोई भी चीज़ें बच्चों के साथ नहीं करने हैं। हम बात कर रहे हैं प्राइमरी और मिडिल लेवल के बच्चों की अभी, है ना, ठीक है, तो स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन नहीं होगा, तो ये नेगेटिव में आएगा। ऐसा ऑप्शन में दिखे समझिए ये ऑप्शन, ये गलत ऑप्शन है, ठीक है। लेक्चर मेथड, जब हम बात करते हैं प्राइमरी और मिडिल वाले बच्चों का, तो lecture method is not suitable for them, है ना। तो जहाँ भी आपको लेक्चर मेथड दिखे वो गलत ऑप्शन में आएगा छोटे बच्चों के लिए या प्राइमरी या मिडिल के लिए। आगे हम चलेंगे ask to sit quietly. Sit ये क्वाइटली है ना, चुपचाप बच्चों को बैठने के लिए, तो ऐसा वाला जब भी वर्ड्स आता है आप याद रखिएगा वो नेगेटिव में आएगा। कब कभी भी बच्चों को चुपचाप बैठने के लिए नहीं बोला जाता है, है ना। तो आस्क टू सिट क्वाइटली जब भी आए तो वो नेगेटिव में आएगा, उसको ऑप्शन में आपको नहीं लेना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। Pen paper work. Pen paper work का मतलब क्या होता है, बच्चों से सिर्फ पेन पेपर से काम करवाना। तो पेन पेपर वर्क एक ट्रेडिशनल टीचिंग के तहत आती है और ट्रेडिशनल टीचिंग फॉलो नहीं करने के लिए बोला जाता है। ये कि यूनिक और आधुनिक टीचिंग क्या बोलती है कि सिर्फ बच्चों से पेन पेपर नहीं बल्कि एक्टिविटी बेस्ड होनी चाहिए। एक्टिविटी वर्ड भी एक पॉजिटिव tag words है, मैं बता दूं ऊपर, हालांकि नहीं लिख पाए, है ना। आगे देख लेते हैं ट्रेडिशनल क्लासरूम। ट्रेडिशनल क्लासरूम नहीं फॉलो किया जाता, तो ये भी नेगेटिव tag words हो जाएगा। और है teacher centred approach. Teacher centred जब भी बात आए तो वो ऑप्शन में नहीं आता, वो गलत माना जाता है, है ना, स्टूडेंट सेंटर्ड होनी चाहिए। और एक है मैं बता दूं यहाँ पर ओनली, जहाँ भी आपको ओनली वर्ड दिखे, ओनली भी एक नेगेटिव tag words है। ओनली वर्ड जब भी दिखे आपको मानना चाहिए कि वो ऑप्शन में नहीं आएगा, क्योंकि कभी भी कोई चीज़ ओनली या सिर्फ में नहीं आता। तो इस तरह से बहुत ही important positive and negative tag words हमने इसमें डिस्कस किया। आई होप कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। और भी वीडियोस में हम आपके लिए बहुत सारे और भी tag words ला, लाते रहेंगे। ये वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching. Channel नहीं हो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you.